हेलो एवरीवन, मैं हूं kamranchaudhary और आप देख रहे हैं Chemistry With Kamran। आज का लेक्चर बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज का लेक्चर जो होगा वो हम डिस्कस करेंगे उस लेक्चर में relative atomic mass and atomic mass unit, जो कि बहुत से स्टूडेंट्स के लिए कंफ्यूजिंग होता है। ठीक है, सो पूरा लेक्चर देखिएगा, उम्मीद है आपको बड़े अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि relative atomic mass क्या होता है और atomic mass unit क्या होता है। ठीक है, तो जैसा कि आप सबको पता है कि atom is the smallest particle which can not be break down further. ठीक है, एटम इतना छोटा पार्टिकल होता है मैटर का जिसको आप फर्दर नहीं तोड़ सकते, बहुत ही स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है। सो, अकेले एटम का जो मैस होगा उसको कैलकुलेट करना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। ठीक हो गया, प्रैक्टिकली हम एटम का जो मैस है उसको कैलकुलेट नहीं कर सकते, लेकिन कुछ इंस्ट्रूमेंट्स ऐसे हैं जो कि हमारी मदद करते हैं किस चीज़ में, कुछ एटम्स के मैसेज कैलकुलेट करने में। वो कैलकुलेट कैसे करने में मदद देते हैं हमें, by comparing with the mass of carbon. ठीक है, कार्बन जिसका मैस 12 होता है, मींस के कार्बन का वो आइसोटोप जिसका मैस 12 होता है, उस कार्बन के साथ हम डिफरेंट एटम्स के मैसेज को कंपेयर करके मैसेज कैलकुलेट कर लेते हैं। सो इसी चीज़ को बेसिकली आप क्या बोलते हैं, relative atomic mass. कार्बन का वो आइसोटोप जिसका मैस 12 होता है उससे आपने रिलेट करने हैं डिफरेंट एटम्स को, ताकि आप उनके मैसेज कैलकुलेट कर सकें। ठीक है, इसी रिलेशन को, इसी रेशो को, इसी कंपैरिजन को बेसिकली आप क्या बोलते हैं, relative atomic mass बोलते हैं। ठीक है, आइसोटोप का भी थोड़ा सा आपको आइडिया दे देता हूं कि आइसोटोप्स एक एलिमेंट के वो एटम्स होते हैं जिनका मास नंबर डिफरेंट होता है बट atomic number क्या होता है, सेम होता है। आसान वर्डिंग में आपको समझाने के लिए बता दूं कि सपोज आपने कार्बन का कुछ अमाउंट ली कार्बन की, ठीक है, अब उस कार्बन के जो एटम्स होंगे जो आपने अमाउंट ली हुई है वो हो सकता है कार्बन उन एटम्स का जो मैस है वो किसी एटम का मैस हो 12, किसी का 13 और किसी का 14। ठीक है, कार्बन के तीन आइसोटोप्स होते हैं जिनका मैस होता है 12, 13 और 14। atomic number सबका सेम होता है, 6 होता है। ठीक है, बट ज़्यादातर जो मोस्ट अबंडेंट जो आइसोटोप है कार्बन का वो कार्बन 12 है, मींस के वो आइसोटोप जिसका मैस 12 होता है वो मोस्ट अबंडेंट है, वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है। ठीक है, अब डिफरेंट एटम्स के हम मैसेज कंपेयर करते हैं, रेशो लेते हैं उनकी कार्बन के उस एटम के साथ जिसका मैस कितना होता है, 12 होता है। ठीक है, अब इसकी तमाम की तमाम इनकी डेफिनेशंस, एक्सप्लेनेशन और एग्जांपल्स पर जाने से पहले मैं जनरली आपको समझा देता हूं थोड़ी सी डेली लाइफ की एग्जांपल से आपको समझा देता हूँ कि बेसिकली relative atomic mass होता क्या है, ताकि आपको जब हम आएंगे आगे डेफिनेशंस पर, एक्सप्लेनेशन पे और एग्जांपल्स पे आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। अब सपोज देखें आप किसी भी फ्रूट शॉप पे जाते हैं, किसी भी वेजिटेबल शॉप पे जाते हैं या किसी भी ग्रॉसरी स्टोर में जाते हैं, वहाँ पर आपको कोई भी चीज़ रिक्वायर होती है, ठीक है। सपोज़ आप किसी भी फ्रूट शॉप पे गए, आपने उसे बोला जी आ, मुझे एप्पल दे दें, ठीक है। क्या वो दे देगा आपको एप्पल? नहीं देगा, क्योंकि आपने उसको अमाउंट नहीं बताई, ठीक है, कि मुझे कितने एप्पल चाहिए, वन के जी चाहिए, टू के जी चाहिए, थ्री के जी चाहिए, ठीक है। सो एक बात आपने माइंड में रखनी है, एक तो आपने उसको बता देनी है क्वांटिटी, ठीक है, कि मुझे वन के जी चाहिए, टू के जी, ठीक है। अब ये के जी क्या है? बेसिकली मैस का यूनिट है, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये चीज़ समझ आ गई कि atomic mass unit की, वो आएंगे हम आगे एक्सप्लेनेशन पे, जस्ट मैं आपको साथ साथ क्लियर करता जा रहा हूँ कॉन्सेप्ट्स, ठीक है। अब सेकेंडली देखें relative atomic mass, जब आपने उसको बोला कि मुझे सपोज वन के जी एप्पल दे दें, ठीक है, सो बेसिकली वो करेगा क्या कि ये उसके पास एक तराजू है, ठीक है। अब उस तराजू के वो एक तरफ रखेगा एप्पल्स, ठीक है, और दूसरी तरफ वो वन के जी का क्या रखेगा, बाइट रखेगा, ठीक है। अब देखें यहां से आपको ये दोनों कॉन्सेप्ट थोड़े थोड़े आहिस्ता आहिस्ता क्लियर होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। Relative atomic mass मींस कि वो इन एप्पल का जो मैस है वो रिलेट कर रहा है किसके साथ, इस बाइट के साथ, ठीक है। सेकंड जो पॉइंट है वो है atomic mass unit, कि मैस को कैलकुलेट करने का भी तो यूनिट होता है, वो को क्या यूनिट होता है, किलोग्राम, केजी, ठीक है। सो आपने उसको बता दिया था कि मुझे वन के जी एप्पल चाहिए, ठीक है, तो इस तरह से वो एक के जी का बाइट रखेगा एक तरफ और दूसरी तरफ एप्पल को इस वन के जी के बाइट से कंपेयर करेगा। सो इस तरह से वो आपको वन के जी एप्पल प्रोवाइड कर देगा, ठीक हो गया। सो बेसिकली हम लोग यहां पर भी कुछ ऐसा ही करने लगे हैं कि जी आपके पास कार्बन है जिसका मैस कितना है, ट्वेल्व है, ठीक है। अब देखें आपने जो डिफरेंट एटम्स के जो मैसेज कंपेयर करने हैं वो डायरेक्टली कार्बन से कंपेयर नहीं करने जिसका मैस ट्वेल्व है, ठीक है। आपने करना क्या है, अगर मैं इस कार्बन को बारह पार्ट्स में डिवाइड कर लूं, ठीक है, 12 है इसका मैस। अगर मैं इसको 12 पार्ट्स में डिवाइड कर लूं, सो जो इसका एक पार्ट होगा उसको मैं क्या बोल सकता हूं कि ये वन बाय ट्वेल्थ पार्ट है कार्बन 12 का, ठीक है, कि बारहवां हिस्सा है उस कार्बन का जिसका मैस 12 है। सो मैं इसको वन बाय ट्वेल्थ पार्ट कह सकता हूं, ठीक हो गया। इस वन बाय ट्वेल्थ पार्ट को ही बेसिकली आप क्या बोलते हैं, वन ए एम यू, ठीक है, या सिंपली वन यूनिट या यूनिफाइड मैस भी बोलते हैं इसको, ठीक हो गया। सो यहां से आपको क्लियर हो रहा होगा कि जो कार्बन जिसका मैस 12 था उसका जो बारहवां हिस्सा है, वन बाय ट्वेल्थ पार्ट है, उसको आप क्या बोल रहे हैं, one A M U, atomic mass unit, ठीक है। इस वन बाय ट्वेल्थ पार्ट को मैंने उठाकर रख दिया यहां पर, ठीक है। अब इससे मैं कंपेयर करूंगा डिफरेंट एटम्स के मैसेज को, ठीक है। सपोज मैंने यहां पर रखा हाइड्रोजन उठाकर, ठीक है। सो मुझे पता चला कि ये जो हाइड्रोजन है ये इस वन ए एम यू से 8.4% हैवी है, ज़्यादा है, ठीक है। सो मुझे पता लग गया कि हाइड्रोजन का जो मैस है वो कितना है, 1.008, ठीक है। सिमिलरली सपोज आपने हीलियम का कैलकुलेट करना है, ठीक है। सो जब मैंने एक ए एम यू यहां पर रखा, ठीक है, तब ये जो तराजू था, ये जो बैलेंस था, ये बैलेंस नहीं हुआ, इस तरफ ज़्यादा झुक गया, तो इट मीन्स कि हीलियम अभी भारी है। सो मैंने क्या किया, एक और कार्बन का जो ट्वेल्थ पार्ट था रखा, ठीक है, फिर भी बैलेंस नहीं हुआ। फिर मैंने क्या किया, चार कार्बन के जो ट्वेल्थ पार्ट थे वो रखे, सो तब जाकर ये जो तराजू था वो बैलेंस हो गया। सो यहाँ से मुझे अंदाज़ा हो गया कि जी हीलियम का जो मैस है वो कितना है, 4 है, ठीक है। सो बहरहाल प्रैक्टिकली हम ऐसे नहीं करते, ठीक है। आप फर्स्ट ईयर में एक टेक्निक पढ़ेंगे मैस स्पेक्ट्रोमेट्री, ठीक है, वहाँ पर जाकर आपको थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा कि कैसे आप डिफरेंट element के एटम्स के आइसोटोप्स के मैसेज कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। सो प्रैक्टिकली हम इस तरह कैलकुलेट नहीं करते, बट आपको ये टॉपिक समझाना था तो इस वजह से मैंने ये सारी की सारी एक्सप्लेनेशन दी। आप अब आपको ये टॉपिक की, इसकी डेफिनेशन, इसकी एग्जांपल समझने में बड़ी हेल्प हो जाएगी, बड़ा इजी लगेगा अब आपको। सो, आप relative atomic mass को कुछ इस तरह से डिफाइन करते हैं कि The relative atomic mass of an element is the average mass of an atom of that element as compared to 1 by twelfth, जिसको आप क्या बोल सकते हैं, 1/12 the mass of an atom of carbon 12 isotope. So relative atomic mass क्या होता है? Relative atomic mass of an element is the average mass of an atom of that element as compared to one by twelfth, one twelfth the mass of an atom of carbon 12 isotope. ठीक है, जैसे मैंने अभी आपको समझाया कि किसी भी एलिमेंट का एटम का आपने मास कैलकुलेट करना है। ठीक है, सो आपने उसको कंपेयर करना है किसके साथ, कार्बन के उस एटम के साथ, कार्बन के उस आइसोटोप के साथ जिसका मास 12 होता है। ठीक है, सो उसको बेसिकली आप क्या बोलते हो, relative atomic mass बोलते हैं। Based on carbon 12 standard the mass of atom of carbon is 12 units and 1 by 12th of it comes to be 1 unit. ठीक है, अब देखें वो ये कह रहा है कि अगर आपने वो कार्बन, कार्बन का वो आइसोटोप जिसका मास 12 होता है उसको आपने स्टैंडर्ड ले लिया, जैसे मैंने अभी आपको एग्जांपल दी कि सपोज आप एप्पल लेने गए हुए थे, ठीक है। सो एप्पल को आपने कैलकुलेट करने के लिए उसको बोला कि जी मुझे वन के जी एप्पल दें, तो उसने क्या किया, उसने उन एप्पल्स को कैलकुलेट या उनको कंपेयर, अ, किया किस चीज़ से, वन के जी के बाइट से। तो वन के जी का जो बाइट है, सो उसने वो बाइट जो है वन के जी के लिए स्टैंडर्ड चूज़ किया हुआ है, ठीक है, स्टैंडर्ड लिया हुआ है ऐसे। सो इस तरह से वो कह रहा है अगर आप कार्बन जिस, जिसका आइसो, अ, कार्बन का वो आइसोटोप जिसका मास ट्वेल्व है उसको आप स्टैंडर्ड के तौर पे यूज़ करेंगे, देन वो जो मैस होगा उस कार्बन एटम का वो कितना होगा, ट्वेल्व यूनिट्स। जैसे मैंने अभी कार्बन को बारह पार्ट्स में डिवाइड किया, ठीक है, तो टोटल बारह पार्ट्स हैं, बारह यूनिट्स हैं, ठीक है। सो उसका जो ट्वेल्थ पार्ट होगा उसको आप क्या बोल देंगे, फिर वन यूनिट बोल देंगे, ठीक हो गया। अब हम बात कर लेते हैं atomic mass unit की। atomic mass unit क्या होता है? अब आप देखें डिफरेंट क्वांटिटीज़ को जब आप मेजर करते हैं तो उनको मेजर करने के साथ साथ उनको आप रिप्रेजेंट करते हैं यूनिट्स के साथ, ठीक है। साथ आप यूनिट ज़रूर बताते हैं। जैसे अभी हमने देखा कि मैस को मेजर करते हैं जब आप, तो साथ आप यूनिट यूज़ करते हैं, ग्राम्स, किलोग्राम्स, ठीक है। तो इस तरह के यूनिट यूज़ करते हैं। इसी तरह लेंथ को जब आप मेजर करते हैं तो मीटर्स, किलोमीटर्स, इस तरह के यूनिट्स आप यूज़ करते हैं। सो सिमिलरली जब आपने relative atomic masses कैलकुलेट कर लिए डिफरेंट एटम्स के, डिफरेंट एलिमेंट्स के एटम्स के कार्बन के साथ कंपेयर करने के बाद, देन आप उन मैसेज को किसी ना किसी आप यूनिट में यूज, अ, रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। सो वो बेसिकली वो यूनिट क्या होता है, वो होता है atomic mass unit, जिसको आप ए एम यू बोलते हैं, atomic mass unit बोलते हैं, ठीक हो गया। इसको डिफाइन कैसे करते हैं आप? इसको डिफाइन कुछ इस तरह से करते हैं कि जी one atomic mass unit is one by twelfth the mass of one atom of carbon twelve. के कार्बन का वो आइसोटोप जिसका मैस ट्वेल्व होता है, उसका जो बारहवां हिस्सा होता है, ट्वेल्फ्थ पार्ट होता है, वो किस चीज़ के इक्वल होता है, वन ए एम यू के, वन atomic mass unit के इक्वल होता है, ठीक है। इसको आप रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, it is represented by A M U, ठीक हो गया। अच्छा, अब हम देख लेते हैं relation between grams and A M U, ये भी आपको मैं बता देता हूं।
AMU and grams, क्योंकि दोनों ही जो यूनिट्स हैं AMU और ग्राम्स दोनों ही मैसेज के लिए आप यूज़ करते हैं, ठीक है। सो वन AMU जो इक्वल होता है वो होता है one point six six times ten power minus twenty four grams के, ठीक है। सो ये रिलेशन है बेसिकली AMU और ग्राम का। कुछ एग्जांपल्स भी देख लेते हैं AMU और ग्राम्स के रिलेशन की। फॉर एग्जांपल, अब जो मैस ऑफ प्रोटॉन होता है वो कितना होता है? One point zero zero seven three AMU। जब आप इसको ग्राम्स में कन्वर्ट करते हैं तब कितना आंसर आएगा? One point six seven two times ten power minus twenty four grams, ठीक है। सिमिलरली जो मैस ऑफ न्यूट्रॉन है वो कितना होता है? One point zero zero eight seven AMU होता है, और जब आप उसको ग्राम्स में रिप्रेजेंट करेंगे तो ये कितना बनेगा? One point six seven four times ten power minus twenty four grams, ठीक हो गया। सिमिलरली मैस ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होता है वो होता है five point four eight six times ten power minus four AMU, and जब आप इसको ग्राम्स में कन्वर्ट करते हैं तो ये हो जाएगा nine point one zero six times ten power minus twenty eight grams, ठीक है। सो ये कुछ एग्जाम्पल थी कि AMU और ग्राम्स के रिलेशन की प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स के लिए। सो उम्मीद है आपको ये relative atomic mass and atomic mass unit का टॉपिक भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है देन चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आता रहे। फिर भी अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन होता है नीचे आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं या पर्सनल ईमेल भी कर सकते हैं। Thank you very much.